आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है। दोस्तों, अगर आपके सिस्टम में wifi not connected या फिर No Connection Are Available show हो रहा है, देखिए इस तरह का यहाँ पर देखिए No Connection Are Available no connected show हो रहा है, तो इस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। ये अधिकतर पीसी होते हैं, अधिकतर जो डिवाइस होते हैं उनमें ये प्रॉब्लम हमें देखने को मिलती है। तो आज के इस वीडियो हम जानेंगे कि इस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मैं कुछ मेथड, कुछ मेथड और कुछ तरीके बताऊंगा जिनको आपको फॉलो करना है, और आप फॉलो करेंगे, ध्यान से फॉलो करेंगे तो आपकी ये प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इस तरह की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे फर्स्ट मेथड है, उसके लिए हमें स्टार्ट पर जाना है और सर्च बॉक्स में हमें टाइप करना है device manager. Device manager search करेंगे तो यहाँ पर देखिए डिवाइस मैनेजर ये आ गया, इसको हमें क्लिक करके ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद हमें नेटवर्क एडेप्टर पर जाना है। ये रहा हमारा नेटवर्क एडेप्टर। तो हमारा हम आते आ जाते हैं नेटवर्क एडेप्टर पर, और यहाँ पर हमें जो हमारा वायरलेस एडेप्टर है तो उस पर हमें राइट क्लिक करना है और उसको पहले सेलेक्ट करना है, उस पर देन राइट क्लिक करेंगे और हम यहाँ पर सबसे पहले उसको अपडेट ड्राइवर सॉफ्टवेयर पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हम सेकंड नंबर वाले पर जाएंगे, ब्राउज़र माई, और इस पर हम नेक्स्ट करेंगे। इसके बाद हम let me pick from a list of device driver on my computer इस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद हमारा जो वायरलेस एडेप्टर है वो यहाँ पर शो हो जाएगा, उस पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। जैसे हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो जो हमारा ड्राइवर है वो अपडेट हो जाएगा सक्सेसफुली। अब इसको क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद इसको यहाँ से क्लोज कर देना है। तो दोस्तों ये था हमारा नंबर वन मेथड। अगर इसके मदद से भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई है तो अब चलिए चलते हैं हम नंबर टू मेथड की तरफ। तो दोस्तों नंबर टू मेथड के लिए हमें स्टार्ट पर जाना है और यहाँ पर कंट्रोल पैनल को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद हमें यहाँ पर नेटवर्क एंड इंटरनेट पर जाना है और उसके बाद हम जाएंगे network, network and sharing centre पर। इसको हम क्लिक करके ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद हम चेंज एडेप्टर सेटिंग पर जाएंगे। देन यहाँ पर हम जो हमारा वायरलेस नेटवर्क कनेक्शन है उसको यहाँ पर चेक कर लेना है, कहीं वो डिसेबल तो नहीं है, तो उसको आप इनेबल कर लीजिएगा। तो देखिए जैसे मैं इस पर राइट क्लिक करूँगा तो यहाँ पर देखिए डिसेबल का ऑप्शन आ रहा है। तो आपके में जैसे मैं इसको डिसेबल करता हूँ तो आपके में कुछ इस तरह का ऑप्शन आ रहा होगा डिसेबल का। तो ये देखिए कुछ ब्लैक कलर का सा शो होता है। तो इसको इनेबल करने के लिए सिंपल राइट क्लिक कीजिए और इसको इनेबल कर दीजिए। इनेबल करने के बाद आपका जो वायरलेस नेटवर्क कनेक्शन है वो इनेबल हो जाएगा।
इनेबल होते ही आपकी प्रॉब्लम यहाँ पर सॉल्व हो जाएगी। तो दोस्तों ये था नंबर टू मेथड, इसकी वजह से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर इसके बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो इसके बाद हमें थर्ड मेथड को फॉलो करना है। तो थर्ड मेथड के लिए हमें स्टार्ट पर जाना है और सर्च बॉक्स में हमें टाइप करना है कंट्रोल पैनल, या फिर हम यहाँ से भी कंट्रोल पैनल को ओपन कर सकते हैं। उसके बाद हमें यहाँ पर जाना है, लार्ज आइकन को सेलेक्ट करेंगे। देन हम यहाँ पर जाएंगे इंटरनेट ऑप्शन पर। तो यहाँ पर हम इंटरनेट ऑप्शन पर जाते हैं। ये रहा हमारा इंटरनेट ऑप्शन, इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद हमें सीधे एडवांस पर जाना है। एडवांस पर जाने के बाद सबसे पहले हमें देखिए रिस्टोर एडवांस सेटिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इस पर क्लिक करके हम इसको रिस्टोर एडवांस सेटिंग पर क्लिक करके इसको रीसेट कर लेना है, रिस्टोर कर लेना है। उसके बाद हमें नीचे ही रीसेट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो रीसेट पर क्लिक करना है। रीसेट पर क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पर देखिए डिलीट पर्सनल सेटिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इसको आप चाहे तो चेक कर सकते हैं या फिर अनचेक रहने दे सकते हैं, आपके ऊपर बात है। तो इसको मैं अनचेक ही रहने देता हूँ और इसको रीसेट कर देता हूँ। रीसेट करने के बाद तीनों पर देखिए टिक आ गया है, तो इसको हम क्लोज कर देते हैं। क्लोज करने के बाद इसको हम क्लोज कर देते हैं। तो ये था नंबर थर्ड मेथड। तो दोस्तों इसकी वजह से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। इसके बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो चलिए हम लास्ट मेथड की तरफ चलते हैं, जो कि है नंबर फोर। तो उसके लिए हमें स्टार्ट पर जाना है और यहाँ पर हमें सर्च बॉक्स में टाइप करना है C M D. C M D type करेंगे तो यहाँ पर सी एम डी देखिए आ गया है। इस पर हम राइट क्लिक करेंगे और रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पर क्लिक करेंगे। इतना करने के बाद हम येस पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कमांड प्रॉम्प्ट ओपन हो चुकी है। कुछ कमांड टाइप करनी है तो चलिए हम कमांड टाइप कर देते हैं। तो कमांड है net S H space I N T space I P space reset space C colon backward slash reset log dot T X T. ये टाइप करके हमें एंटर प्रेस कर देना है। एंटर प्रेस करने के बाद हमें यहाँ पर एक और कमांड को टाइप करना है। तो अगली कमांड हमारी N E T S H net S H winsock, फिर हमें एंटर प्रेस कर देना है। जैसे हम एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर हमारे जो विनसॉक कैटलॉग रीसेट हो चुका है, सक्सेसफुली रीसेट हो, हो चुके हैं हमारे विनसॉक कैटलॉग। तो इसके बाद हमें यहाँ पर एग्जिट, एग्जिट प्रेस करके एंटर प्रेस कर देना है। उसके बाद सेम डी कमांड हमारी क्लोज हो जाएगी। देन इसके बाद हमें अपने सिस्टम को एक बार रीस्टार्ट कर देना है। जैसे हम रीस्टार्ट करेंगे जैसे हम रिस्टार्ट करेंगे अपने सिस्टम को तो आप यहाँ पर देख पाएंगे हमारे सिस्टम में यहाँ पर देखिए क्रॉस का आइकन आ रहा था, लेकिन अब देखिए यहाँ पर वाईफाई सिग्नल आने शुरू हो गए हैं और यहाँ पर लिखा गया Connection Are Available. पहले No Connection Are Available था, अब Connection Are Available लिखा हुआ आ गया है। और हम यहाँ से अपने नेट में, सॉरी, अपने इस डिवाइस में नेट को कनेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये कुछ इम्पोर्टेंट मेथड थे जिनका फॉलो करके आप आसानी से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। सो आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपके काफ़ी हेल्पफुल होगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।